Hello friends, welcome to gold and silver analysis. दोस्तों आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे व्हाट्सएप चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप लोग लिंक क्लिक करके व्हाट्सएप ज्वाइन कीजिएगा। मार्केट आवर्स पे गोल्ड और सिल्वर के रिगार्डिंग अपडेट्स व्हाट्सएप पे मिलता रहेगा। दोस्तों पहले हम लोग फंडामेंटल एनालिसिस कर लेते हैं और उसके बाद गोल्ड और सिल्वर का टेक्निकल एनालिसिस करते हैं। दोस्तों थर्टी फर्स्ट जनवरी को यूएस का इंटरेस्ट रेट डिसीजन आया था और दोस्तों फेड ने इंटरेस्ट रेट अनचेंज्ड रखा है। और दोस्तों फेड के चेयरमैन ने बोला है आने वाले समय में इंटरेस्ट रेट का डिसीजन कॉम्प्लीटली डेटा ड्रिवन होने वाला है। इस हिसाब से दोस्तों हम लोगों को डेटा क्लोजली मॉनिटर करना होगा और उसी हिसाब से दोस्तों हम लोगों ने व्हाट्सएप चैनल पे अपडेट किया था। दोस्तों इंडियन टाइम के अनुसार कल सेवन पीएम को यूएस का इनिशियल जॉबलेस क्लेम का डेटा आया था। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इनिशियल जॉबलेस क्लेम का डेटा फोरकास्ट से ज़्यादा आया था और उसी हिसाब से दोस्तों हम लोगों ने व्हाट्सएप चैनल पे अपडेट किया था। इनिशियल जॉबलेस क्लेम का डेटा डॉलर इंडेक्स के लिए निगेटिव होने वाला है और उसी हिसाब से गोल्ड और सिल्वर के लिए पॉजिटिव होने वाला है। और उसी हिसाब से दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इनिशियल जॉबलेस क्लेम का डेटा आने के बाद जो है गोल्ड और सिल्वर में अपमूव दिखा। और दोस्तों इंडियन टाइम के अनुसार कल थ्री थर्टी को eurozone का सीपीआई डेटा आया था और दोस्तों eurozone का सीपीआई डेटा फोरकास्ट से ज़्यादा आया था और उसी हिसाब से दोस्तों हम लोगों ने व्हाट्सएप चैनल पे अपडेट किया था। eurozone का सीपीआई डेटा आने के बाद जो है डॉलर इंडेक्स अंडर प्रेशर होने वाला है और दोस्तों ये डेटा भी गोल्ड और सिल्वर के लिए पॉजिटिव था। और उसी हिसाब से दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में सिल्वर में स्ट्रॉन्ग अपमूव दिखा। दोस्तों इंडियन टाइम के अनुसार आज रात सात बजे बहुत ही important non farm payroll data आने वाला है और दोस्तों ये डेटा गोल्ड और सिल्वर के लिए बहुत ही क्रूशियल होने वाला है। दोस्तों ये स्पेकुलेट किया जा रहा है क्योंकि इनिशियल जॉबलेस क्लेम का डेटा डॉलर इंडेक्स के लिए निगेटिव आया था और उसी हिसाब से नॉन फर्म पेरोल डेटा भी डॉलर इंडेक्स के लिए निगेटिव आ सकता है। और उसी हिसाब से दोस्तों अगर non farm payroll data dollar index के लिए निगेटिव आता है तब जो है गोल्ड और सिल्वर में स्ट्रॉन्ग अपमूव आज के ट्रेडिंग सेशन में दिख सकता है। और दोस्तों नॉन फर्म पेरोल डेटा के साथ अनएम्प्लॉयमेंट रेट का डेटा और एवरेज आवरली अर्निंग का डेटा भी आने वाला है। और दोस्तों ये तीनों डेटा नेक्स्ट वीक के लिए गोल्ड और सिल्वर का डायरेक्शन क्लियर करने वाला है। और उसी हिसाब से दोस्तों आज का डेटा बहुत ही क्रूशियल होने वाला है।
दोस्तों, हम लोग डेली चार्ट पे देख सकते हैं at the time of recording this video silver micro 72,350 के पास ट्रेड कर रहा है। और दोस्तों, इनिशियल जॉबलेस क्लेम का डेटा आने के बाद जो है सिल्वर स्ट्रॉन्ग हो गया है और उसी हिसाब से दोस्तों 71,800 से 72,200 का जो रेंज है ये सिल्वर माइक्रो के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन बन गया है। और दोस्तों 71,800 के नीचे 71,000 से 71,200 का जो रेंज है ये भी सिल्वर के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना हुआ है। उसी हिसाब से दोस्तों जब तक प्राइस इस सपोर्ट जोन के ऊपर है तब तक जो है सिल्वर माइक्रो का सेंटिमेंट बुलिश रहने वाला है। तो 72,600 सिल्वर माइक्रो के लिए रेजिस्टेंस बन गया है। 72,600 के ऊपर 73,200 सिल्वर माइक्रो के लिए रेजिस्टेंस बन गया है। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस 72,600 के ऊपर सस्टेन करता है तब जो है सिल्वर में स्ट्रॉन्ग अपमूव दिखने वाला है। तो हम लोग वन आवर के चार्ट पे देख सकते हैं 71,000 से 71,200 का जो रेंज है ये सिल्वर के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन बन गया है। 1200 के ऊपर 71,800 से 72,200 का जो रेंज है ये सिल्वर के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन बन गया है। और दोस्तों 72,600 सिल्वर के लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बन गया है। 72,600 के ऊपर 73,200 सिल्वर के लिए रेजिस्टेंस बन गया है और 73,200 के ऊपर 74,000 और 75,000 सिल्वर के लिए रेजिस्टेंस बना हुआ है। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस 72,600 के ऊपर सस्टेन करता है और हाफ एन आवर का कैंडल फॉर्म करता है उसके ऊपर, तब जो है हम लोग हायर लेवल के लिए टारगेट कर सकते हैं। और उसी हिसाब से हम लोग का फर्स्ट टारगेट होने वाला है 73,200। 73,200 के ऊपर हम लोगों का नेक्स्ट टारगेट होने वाला है 74,000 और 74,000 के ऊपर हम लोग 75,000 के लिए ट्रेल कर सकते हैं। और दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस 71,800 के नीचे चला जाता है तब जो है हम लोग सेल कर सकते हैं और उसी हिसाब से हम लोग का फर्स्ट टारगेट होने वाला है 71,200। हम लोग का सेकेंड टारगेट होने वाला है 71,000 और अगर प्राइस 71,000 के भी नीचे जाता है तब जो है हम लोग 70,400 के लिए डाउनसाइड टारगेट कर सकते हैं। तो ये रहा सिल्वर माइक्रो का कंप्लीट एनालिसिस। दोस्तों आप लोग सिल्वर माइक्रो के एनालिसिस से सिल्वर मिनी और सिल्वर मेगा में भी ट्रेड प्लान कर सकते हैं।
अभी हम लोग गोल्ड मिनी का एनालिसिस कर लेते हैं। दोस्तों, हम लोग वन आवर के चार्ट पे देख सकते हैं 62,600 गोल्ड मिनी के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन गया है और 62,800 गोल्ड मिनी के लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बन गया है। और दोस्तों, इंडियन टाइम के अनुसार रात सात बजे बहुत ही important non farm payroll data आने वाला है और उसी हिसाब से दोस्तों अगर non farm payroll data gold के फेवर में आता है तब जो है गोल्ड 62,800 के ऊपर जाने वाला है। अगर non farm payroll data gold के लिए निगेटिव आता है तब जो है 62,600 का सपोर्ट भी ब्रेक हो सकता है। दोस्तों, आने वाले समय में अगर प्राइस 62,800 के ऊपर सस्टेन करता है और हाफ एन आवर का कैंडल फॉर्म करता है उसके ऊपर, तब जो है हम लोग हायर लेवल के लिए टारगेट कर सकते हैं। और उसी हिसाब से दोस्तों हम लोग का फर्स्ट टारगेट होने वाला है 63,000 और अगर प्राइस 63,000 के ऊपर भी सस्टेन करता है तब जो है हम लोग 63,200 के लिए भी टारगेट कर सकते हैं। और दोस्तों, आज के ट्रेडिंग सेशन में अगर प्राइस 62,600 का सपोर्ट ब्रेक कर देता है तब जो है हम लोग सेल कर सकते हैं और उसी हिसाब से हम लोग का फर्स्ट टारगेट होने वाला है 62,400। हम लोग का सेकेंड टारगेट होने वाला है 62,200 और अगर प्राइस 62,200 के भी नीचे जाता है तब जो है हम लोग 62,000 के लिए टारगेट कर सकते हैं। तो ये रहा गोल्ड मिनी का कंप्लीट एनालिसिस। दोस्तों, आप लोग गोल्ड मिनी के एनालिसिस से गोल्ड मेगा में भी ट्रेड प्लान कर सकते हैं। आशा करता हूं आज के एनालिसिस आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अगर पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। Thanks for watching the video.